एक लब स्टोरी खतम होती नहीं है कि दूसरी लब स्टोरी हमें देखने को फॉरण मिल जाती है जैसे के मयंकतारा मिस हुए तो फिर लीजे नमन और सनम की लब स्टोरी हमें देखने को मिल गई लेकिन कहानी में ट्विस्ट था सनम के अंदर आ गई थी दिल्रुबा और सनम बन चुकी थी चुड़ैल और फिर नमन भा गया दिल्रुबा की दिल को दोनों की हो गई शादी और दोनों की हैपी मेरेड लाइफ हमें देखने को मिल रही है जहां पर नमन अपनी बीवी से बहुत सारा प्यार करता है दिल्रुबा भी नमन के लिए थोड़ा थोड़ा बदल गई है अब वो अच्छी चुड़ैल बन गई है हाला कि ये नाटक है या पर सचाई ये तो फिलाल हमें नहीं पता है लेकिन नमन बहुत खुश है अस तरह से अपनी बीवी के साथ बड़ कहानी में दूसरा क्विस्ट तब आएगा जब मयंक लोट आएगा शोट के अंदर आपको याद होगा कि सनम की पहली महबत मयंक था और वो जब भी तारा मयंक को साथ देखती थी उसे बहुत गुस्सा आता था अब ऐसे में जब लोट आएगा मयंक तो क्या फिर से सनम का दिल धड़कने लगेगा मयंक के लिए और अगर ऐसा हुआ तो फिर सनम मयंक की तरफ एट्रैक्ट होने लगेगी और ये नमन के लिए बिलकुल भी अच्छी कबर नहीं होने वाली है सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और कॉमेंट सेक्शन में आप ही हमें बताइए कि इस लग ट्रायों में किसकी जीज होगी किसकी हार होगी टॉपनीवस की रिपोर्ट